So hello friends, मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं Amazing Ashish यूट्यूब चैनल। तो इस वीडियो में हम अपने मोबाइल चार्जर जिसका कि आउटपुट वोल्टेज 5 वोल्ट होता है, इसको अपडेट करके हम 9 वोल्ट से 12 वोल्ट तक इससे आउटपुट ले सकते हैं। ये कैसे होता है और आप किन किन चार्जरों के साथ ऐसा कर सकते हैं, मैं इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। तो हमारे पास कुछ चार्जर होते हैं जिनके साथ हम ऐसा कर सकते हैं, सभी चार्जरों के साथ ऐसा नहीं कर सकते। और इसमें हम कुछ कंपोनेंट्स के बदलाव से इसके आउटपुट वोल्टेज को अप या फिर डाउन कर सकते हैं। वैसे 5 वोल्ट से डाउन करने की जरूरत हमको कम ही पड़ती है, अप करने की ज्यादा होती है। तो 9 से 12 वोल्ट तक आप इसे कैसे करेंगे, इसका आउटपुट वोल्टेज कैसे होगा, तो कुछ कंपोनेंट को चेंज करेंगे और इसका हम आउटपुट वोल्टेज चेंज हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे होता है। तो आप इस वीडियो का एक भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा, ये वीडियो काफी नॉलेजफुल होने वाली है और मैं आपको एक एक चीज एक्सप्लेन करूंगा कि ये कैसे होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इसे बनाते हैं।
तो ये देखिए, ये चार्जर है मेरे पास। ये चार्जर मेरे यहाँ कब से पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा कि इसे अब अपडेट कर दिया जाए। इसके मैंने जो जैक होते हैं उसको भी मैंने काट दिए हैं। तो इसको हम निकालते हैं और आप जब निकालें तो यहाँ पर याद कर लें कि कहाँ से इसको जो 220 वोल्ट एसी दिया जा रहा है और कहाँ से आउटपुट में हमको 5 वोल्ट मिल रहा है। तो यहाँ पर आप याद कर लें। पहले मैं आपको चलिए कि इसको बोर्ड में लगाकर चेक करा देता हूँ कि ये दरअसल काम कर रहा है कि नहीं, और आउटपुट में जो इसका मेन वोल्टेज है जिसके लिए ये बना है, यानी कि 5 वोल्ट के लिए, वो दे रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो रेड लाइट है इंडिकेटर की लगी हुई है वो चालू हो गई। तो यहाँ पर मैं आपको अब मल्टीमीटर लाता हूँ और उससे चेक कराता हूँ कि इसकी वोल्टेज जो है कितनी है। तो यहाँ पर सावधानी रखें, जब ये प्लग में लगा हुआ है तो आप उसे हाथ से न छुएं, अगर आपका एसी करंट पर कहीं लग गया तो आपको शॉक लग सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 5 वोल्ट ये दे रहा है। मेरे मल्टीमीटर की प्रोब जो है अच्छे से नहीं कनेक्ट हो पा रही है, लेकिन ये अच्छे से वर्किंग कंडीशन में है और ये काम कर रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि आप इसका वोल्टेज जो है वो कैसे बढ़ा सकते हैं। तो आपको बिल्कुल ही आसानी से मैं बताऊंगा कि आप यहां पर कैसे कर सकते हैं और ये कैसे काम करता है। तो यहां पर आप देख सकते हैं इसमें जो कंपोनेंट्स है उसमें दो आपको जेनर डायोड लगे होते हैं। जेनर डायोड कुछ ऐसा दिखता है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि D4 और D6 पे दो जेनर डायोड लगे हुए हैं, आपको मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कि D6 और D4 पे दो जेनर डायोड लगे हुए हैं। तो हमें चेंज कौन सा करना है। आप जब यहाँ पर D6 देखेंगे तो यहाँ पर 4 6 करके कुछ लिखा होगा, तो उसे आपको नहीं छूना है, उसे आपको जो है चेंज नहीं करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं D4 पे यहाँ जो है एक ट्रांजिस्टर के साथ कनेक्ट होता है, तो इसी को हमें चेंज करना है। यहाँ पर 9 वोल्ट का जो है जीना डायोड लगा हुआ है, आप अगर देख सकते हैं अच्छे से निकाल कर, मेरा कैमरा उसे कैप्चर नहीं कर पाएगा, मैंने उसे निकाल दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो जेनर डायोड है मैंने वहाँ से निकाल लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये 9 वोल्ट का है। आपको यहाँ पर मेरा कैमरा इतना कैप्चर नहीं कर सकता कि मैं आपको 9 वोल्ट लिखा हुआ दिखा दूंगा, लेकिन C9 कुछ ऐसा लिखा हुआ आपको दिखेगा, उसको ही चेंज करना है। तो यहाँ पर जो है इसको रिप्लेस करना है हमें 12 वोल्ट से।
तो यहाँ पर देखिए आप, ये जो जेनर डायोड है मैं खरीद कर लाया हूँ, ये मुझे 2 रुपये का पड़ा। तो ये जो है 12 वोल्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, C12 volt लिखा हुआ है। पता नहीं आपको दिख पा रहा है लिखा हुआ या नहीं, लेकिन ये जो जेनर डायोड है वो 12 वोल्ट का है। आप जाकर मांगेंगे तो ये बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो इसको हमें रिप्लेस करना है, जो हमारा 9 वोल्ट का जेनर डायोड मिला है उसको इससे रिप्लेस करना है। तो चलिए इसको हम फिर से, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जहाँ से हमने निकाला था और उसी स्थिति में आप देख सकते हैं कि जहाँ पर से हमने निकाला था वहीं पर एकदम एक्यूरेट मैंने लगा दिया है। और आपको यहाँ पर एनोड और कैथोड का ध्यान रखते हुए लगाना है। आपके चार्जर में बना होगा कि कहाँ एनोड और कहाँ कैथोड लगाना है। अगर नहीं बना है तो निकालते समय आप ध्यान में रखिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने निकाला था वैसे ही 12 वोल्ट का जेनर डायोड वहाँ पे रिप्लेस कर दिया मैंने। तो चलिए यहाँ पर मैं अब चेक करता हूँ कि जो हमें वोल्टेज चाहिए था वो मिलेगा कि नहीं। मैं आपको एक बात बता दे रहा हूँ, अगर आपको 12 वोल्ट की वोल्टेज चाहिए तो आपको कम से कम 15 वोल्ट या फिर उससे ज़्यादा का जेनर डायोड लगाना होगा। 12 का आप लगाएंगे तो इसे कम ही मिलेगा, यानी कि लगभग 8 या फिर 9 वोल्ट के बीच में आपको मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर चेक करते हैं कि ये जो है कितना वोल्टेज दे पा रहा है। तो यहाँ पर जो है इसका 3 वोल्ट के लगभग में ड्रॉप वोल्टेज हो रहा है। मैंने 2-3 चार्जरों पे इसको चेक किया और सभी में जो रिजल्ट है वो सेम आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 8.2, 8.3, 8.2 ये इसी के बीच में वैरी कर रहा है, यानी कि 8 से 9 के बीच में। यानी कि अगर 12 वोल्ट का हम लगाते हैं तो वो 8 से ज़्यादा और 9 से कम यहाँ पर आपको देगा। तो यहाँ पर देखिए जो वायर है मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है। अब मैं दिखाता हूँ। वैसे मेरी जो मल्टीमीटर की प्रोब है वो अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पा रही थी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जब 9 वोल्ट का जेनर डायोड लगा था तो 5 वोल्ट का दे रहा था। जब 12 लगेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब मैं स्विच ऑन करता हूँ तो यहाँ पर देखिए 8.3 यानी कि 9 वोल्ट के लगभग में दे रहा है। तो चलिए मैं आपको फिर से एक बार चेक करा देता हूँ। और यकीन मानिए दोस्तों ये कोई फेक वीडियो नहीं है, इसीलिए मैं आपको वायर जो लपेट कर दिखा रहा हूँ कि ये इसी का वायर है, इसमें कोई चीटिंग नहीं है और कोई फेक वीडियो नहीं है। ये एक्यूरेट एकदम सही काम करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वोल्टेज है हमें प्रॉपर मिल रही है। तो अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन का चार्जर नहीं है तो आप ये वाली सर्किट जो है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से 20 रुपये में मिल जाती है। तो इसमें भी आप चेंजिंग करके इसका वोल्टेज जो है आप बढ़ा सकते हैं। ये भी 5 वोल्ट का आउटपुट देता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि 12 वोल्ट से ऊपर का जेनर डायोड इसमें न लगाएं, क्योंकि इसका जो कैलकुलेशन है सब कुछ बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह के चार्जर है उसमें आप चेंजिंग कर सकते हैं। तो ये जो चार्जर है, कुछ चार्जर होते हैं जिसमें आईसी लगी होती है, आप वहाँ पर देख लीजिएगा, उसमें एक जीनर डायोड और एक आईसी लगी होती है, तो वो से आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कठिनाई होगी। तो चलिए देखते हैं कि ये जो चार्जर है इसको हमने चेंज किया है वो किसी काम का है कि नहीं, मतलब कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो चलिए हम इसे अब चेक भी कर लें।
तो इसको चेक करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर कि मैंने इसे बोर्ड में लगा दिया है और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इससे क्या चला रहा हूँ। आप देखिए कि इसके जो वायर हैं तो ये गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये है Amazing Ashish की अमेजिंग घड़ी। तो इसमें जो है वो मैंने बहुत पहले 12 वोल्ट की स्ट्रिप लगाया था मैंने, और मैं कब से सोच रहा था कि इसके लिए एक पावर सप्लाई या फिर एडाप्टर ख़रीद कर लाया जाए। तो ये जो हमारा चार्जर है ये इसमें काम कर सकता है, क्योंकि ये 12 वोल्ट पे चलती है, 9 वोल्ट पे धीमी ही चलेगी लेकिन ये जलेगी और इसके जलने से ही मतलब है। आप देख सकते हैं कि ये जो हमने एडाप्टर जो है उसका वोल्टेज बढ़ाया वो कितने अच्छी तरीके से काम कर रहा है। तो ये जो है ये काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है, मैं दिखा रहा हूँ। ये जब 12 वोल्ट से जलता है तो बहुत ही तेज़ जलता है, अभी फ़िलहाल ये धीमा जल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमने इसका वोल्टेज बढ़ाया वो काफ़ी अच्छी तरीके से काम भी कर रहा है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको कुछ सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक ऐसे ही नए और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। बाय।